बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। My dear students, how are you? I hope that you are fine. Dear students, my name is Arslan Abid and welcome to my youtube channel math4world. Students, आज हम 11th year mathematics FSc ICS और FA के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर नंबर 1 जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो है हमारे पास Number system. हमारी Exercise 1.3 के ऊपर डिस्कशन जारी है। आज क्वेश्चन नंबर 7 है हमारे पास, सिंप्लीफाई द फॉलोइंग। कहता है जी हमने दर्ज ज़ैल को सिंप्लीफाई करना है यानी हल करना है। तो क्वेश्चन नंबर 7 का हमारे पास पहला पार्ट है जी minus one over two plus square root three over two iota के होल का क्यूब। कहता है जी हमने इसे सिंप्लीफाई करना है। क्वेश्चन नंबर 7 हम बिल्कुल एज इट इज़ करेंगे जिस तरह हमने एग्जाम्पल नंबर 5 की थी। तो बिल्कुल सेम वही स्टेप फॉलो करेंगे जो हमने एग्जाम्पल नंबर 5 के अंदर किए थे, बिल्कुल सेम क्वेश्चन नंबर 7 भी उसी तरह ही करेंगे। तो सबसे पहले जी हम इसके सोल्यूशन में बात करते हैं। हमारे पास है जी minus one over two plus square root three over two iota के होल का क्यूब। तो इधर से हम जी एक फार्मूला हमने प्रीवियस पढ़ा हुआ है कि अलजेब्रिक फार्मूला है एक हमारे पास, ए प्लस बी के होल का क्यूब हमारे पास किसके इक्वल होता है जी, a cube plus three a square b plus three a b square plus b cube. ये जी हमारे पास ए प्लस बी के होल का क्यूब जो है वो हमारे पास किसके इक्वल आ गया जी, a cube plus three a square b plus three a b square plus b cube हमारे पास आ गया। तो ये जी फार्मूला हम यहाँ पर यूज़ करेंगे। इधर क्योंकि हमारे पास पहला माइनस वन ओवर टू है plus square root three over two iota है, तो यहाँ पर हम ए माइनस बी का क्यूब यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पर उसके लिए माइनस होना चाहिए और यहाँ पर प्लस होना चाहिए। तो इधर इसलिए इधर माइनस है इधर प्लस है, तो हमारे पास ए जो है वो माइनस वन ओवर टू के इक्वल आ जाएगा और बी जो है square root three over two iota के इक्वल आ जाएगा। बिल्कुल सेम यही फार्मूला हम यहाँ पर यूज़ करेंगे। तो ये जी पहला ए का क्यूब आ गया माइनस वन ओवर टू के होल का क्यूब प्लस थ्री ये बा फार्मूले का माइनस वन ओवर टू का square square root three over two iota. इसमें मैं आपको बता देता हूँ, हिंट दे देता हूँ कि माइनस वन ए जो है वो माइनस वन ओवर टू के इक्वल है और जो बी है वो square root three over two iota के इक्वल है। बस ये वाली वैल्यू इस फार्मूले के अंदर पुट करें तो आगे ये सिंप्लीफाई मैं आपको करवा देता हूँ। इधर माइनस वन ओवर एट आ गया जब ये ओपन करेंगे इसका क्यूब जो है, क्योंकि 2 को हम 3 टाइम्स मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास क्या आता है, Two multiply two multiply two करें तो हमारे पास क्या आ गया जी, एट आ गया। टू को टू के साथ मल्टीप्लाई किया फोर, फोर को टू के साथ मल्टीप्लाई किया तो एट आ गया। अब ये जी हमारे पास जो ऊपर पावर है माइनस वन के होल की, माइनस वन ओवर टू के होल की पावर थ्री है, यानी ये एक ऑड नंबर है। ऑड नंबर में मैंने बताया था कि नेगेटिव अगर अंदर नेगेटिव हो तो ऊपर ऑड पावर हो तो हमारे पास दोबारा नेगेटिव ही आ जाता है। अगर इवन पावर होती तो ये नेगेटिव ख़त्म होके पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाना था। अब ये नेगेटिव साथ में आएगा ड्यू टू ऑड पावर। यहाँ पर जो थ्री है वो एक ऑड नंबर है, तो प्लस थ्री ये एज इट इज़। अब ये इवन पावर ने नेगेटिव को ख़त्म कर दिया है इधर, तो ये वन ओवर फोर आ गया। टू का जो स्केयर है वो हमारे पास किसके इक्वल होता है, फोर के, क्योंकि ये होल की पावर है ना माइनस वन ओवर टू के होल की पावर, इसका मतलब ये है कि ये वन का भी स्केयर है और टू का भी स्केयर है, तो वन ओवर किसके इक्वल आ गया, फोर के इक्वल आ गया। ये छोटे छोटे स्टेप है, ये आपने बहुत ध्यान से करने हैं कि square root three over two iota as it is minus plus minus minus three over two, इधर से जी स्केयर हम ओपन कर लेते हैं, इधर से थ्री ओवर फोर आ गया, अयोटा स्केयर साथ में आ गया, क्योंकि अयोटा, अयोटा भी साथ है तो ये वहाँ यहाँ पर अयोटा का भी स्केयर आ जाना है। प्लस ये जी square root three over two iota की होल का क्यूब है, मतलब पावर थ्री है, तो हम इसे इस तरह करते हैं थ्री टाइम्स लिख लेते हैं, इसको हम थ्री टाइम्स लिख लिया, तो ये हमने square root three over two iota dot square root three over two iota dot square root three over two iota हमने थ्री टाइम्स लिख दिया है। दरमियान में मल्टीप्लाई हो रहे हैं, ये आपने ये ज़हन में रखना है, ये नहीं करना कि आप इधर प्लस कर दें फिर पावर थ्री नहीं होनी, प्लस नहीं करना, ये आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं। तो ये जी हमने थ्री टाइम्स से लिख दिया है। आगे जी minus one over two eight आ गया, प्लस थ्री को आ, अंदर मल्टीप्लाई करवा देते हैं तो three square root three over eight आ गया, फोर को टू के साथ मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास एट आ गया, एयोटा साथ में अयोटा एज इट इज़। ये जी माइनस ये वाला थ्री को थ्री के साथ मल्टीप्लाई किया तो नाइन, फोर को टू के साथ मल्टीप्लाई किया तो एट आ गया, अयोटा स्क्वायर किसके इक्वल आ गया जी माइनस वन के इक्वल, तो ये हमने लिख दिया एज इट इज़। प्लस ये जी square root three over two iota plus के dot square root three over two iota plus dot square root three over two iota को हम इस तरह लिख सकते हैं, यानी होल की यानी कंबाइन करके three multiply three multiply three, यानी कंबाइन का हमने स्क्वायर रूट लिख दिया है। नीचे बटे के नीचे हमारे पास एट आ गया, क्योंकि टू को टू के साथ मल्टीप्लाई किया तो फोर, फोर को टू के साथ दोबारा मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास एट आ गया, अयोटा क्यूब आ गया साथ में।
ये अयोटा और ये अयोटा और ये अयोटा आपस में मिले तो हमारे पास अयोटा क्यूब आ गया, ये हमने लिख दिया है। Minus one over eight plus three square root three over eight iota plus nine over eight plus square root three square plus three, हम इसे इस तरह लिख सकते हैं क्योंकि हमारी कोशिश है कि एक स्केयर और स्क्वायर रूट आपस में कैंसिल होते हैं ना, तो हमने एक स्क्वायर हमने साथ में बना लिया, तो इधर से हमारे पास आगे स्टेप में थ्री बाहर आ जाएगा क्योंकि स्क्वायर और स्क्वायर रूट आपस में कैंसिल हो गए, बस थ्री के ऊपर स्क्वायर रूट रह जाना है। तो साथ में अयोटा क्यूब जो है वो हम इसे इस तरह कर लेते हैं कि अयोटा स्क्वायर डॉट अयोटा कर दिया, क्योंकि अयोटा स्क्वायर माइनस वन के इक्वल है। ये चीज़ भी आपने जहन में रखनी है इन क्वेश्चन के अंदर भी। Minus one over eight plus three square root three over eight iota plus nine over eight plus three जो है वो बाहर आ गया, क्योंकि ये थ्री का स्क्वायर मल्टीप्लाई थ्री का मतलब ऊपर स्क्वायर रूट है, इसका मतलब है इसके ऊपर ऊपर भी स्क्वायर रूट है और इसके ऊपर भी स्क्वायर रूट है। जब इसके ऊपर स्क्वायर रूट आया तो ये स्क्वायर और स्क्वायर रूट आपस में कैंसिल हो गया, थ्री बाहर आ गया और ये इसके ऊपर square root as it is, नीचे बटे के नीचे एट आ गया और अयोटा स्क्वायर माइनस वन के इक्वल है, साथ में अयोटा एज इट इज़। इधर से जी ये आगे बिल्कुल सेम एज इट इज़, तो मल्टीप्लाई करवाएंगे, प्लस माइनस माइनस हो गया, तो इधर से ये वाले कैंसिल हो गए आपस में प्लस माइनस वाले, तो आगे जो है वो हमारे पास क्या पीछे बचता है, minus one over eight plus nine over eight. तो ये जी हमारे पास बचा minus one over eight plus nine over eight. इधर से जी एल सी एम आ गया हमारे पास एट, तो ऊपर क्या बचा माइनस वन प्लस नाइन, तो माइनस वन प्लस नाइन किया तो हमारे पास आ गया एट, एट को एट के साथ कैंसिल किया तो पीछे रह गया वन। आगे जी इसका पार्ट नंबर टू है, ये इसका आंसर है जी वन, ये पार्ट नंबर वन है उसका आंसर आया वन। आगे जी पार्ट नंबर टू में जो फ़र्क है सिर्फ इतना है कि यहाँ पर पॉजिटिव था, यहाँ पर जो है तो यहाँ पर क्या चीज़ है नेगेटिव है, बाकी सेम वही स्टेप जो यहाँ पर हमने यूज़ किए हैं बिल्कुल सेम एज इट इज़। मैं फार्मूला दोबारा लिख देता हूँ, ए प्लस बी के होल का cube, a cube plus three a square b plus three a b square plus b cube. इस क्वेश्चन के अंदर ए हमारे पास है माइनस वन ओवर टू और बी हमारे पास है minus square root three over two iota के इक्वल है। तो ये जी वैल्यू पुट करनी है, बिल्कुल सेम सारे स्टेप जो हमने यहाँ पर यूज़ किए हैं बिल्कुल सेम वही स्टेप हैं। यहाँ पर ये अगर ये वाला पावर थ्री आ जाए तो आपने उसे करना है कि थ्री टाइम्स लिख देना, जिस तरह हमने यहाँ पर किया है। तो हमारी कोशिश है स्क्वायर हम आए तो स्क्वायर के बाहर स्क्वायर और स्क्वायर रूट आपस में कैंसिल हो जाते हैं ना, तो उसे बाहर कर ले जो कैंसिल होता है, तो बाकी जो जिसके ऊपर स्क्वायर रूट नहीं है तो वो उसे स्क्वायर रूट के अंदर ही रहने दें। तो बिल्कुल सेम वही स्टेप यहाँ पर फॉलो करने हैं, तो आपका आंसर हमारे पास क्या आएगा जी, इधर भी हमारे पास आंसर वन ही आएगा।
आप इसे गौर से एक दफ़ा देख लीजिएगा, कोई प्रॉब्लम आती है इस क्वेश्चन के अंदर आपने लाजमी मेरे साथ शेयर करनी है। तो ये ये जी इसका भी आंसर हमारे पास क्या आएगा जी, वन आएगा। आगे जी पार्ट नंबर थ्री है इसका, minus one over two minus square root three over two iota की power minus two into minus one over two minus square root three over two iota. तो ये क्वेश्चन शुरू करने से पहले मैं आपको ना एक छोटी सी ट्रिक बताना चाहता हूँ कि हमारे पास है जी ये एक एक्स वेरिएबल है, ये मल्टीप्लाई हो रहा है एक्स, एक एक्स, ये दोनों है वेरिएबल है हमारे पास, ये भी एक वेरिएबल है और ये भी एक वेरिएबल है, है भी दोनों सेम और आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं। तो मैंने बताया था कि जब हमारे पास दो वेरिएबल हों और वो हों भी सेम और आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हों तो उनकी पावरें जो है वो आपस में ऐड हो जाती हैं। इसकी पावर आपने कंसीडर करना है वन है, क्योंकि जिसकी पावर कुछ नहीं होती उसकी क्या होती है, वन होती है। तो इसकी भी पावर कितनी है, वन है। तो हम इन्हें आपस में इस तरह लिख सकते हैं वन प्लस वन, तो ये पावर कितनी आ गई एक्स, वन प्लस वन कितना आ गया टू, तो हम इसे इस तरह लिख सकते हैं, एज इट इज़ लिख सकते हैं बिल्कुल। तो सेम बिल्कुल यही जो हमने काम किया है यहाँ पर, बिल्कुल सेम यहाँ पर भी हम वही काम करेंगे। माइनस वन ये हमारे पास जी वेरिएबल आप इसे कंसीडर करें, ये वाला मैं जो एग्जांपल की बात कर रहा हूँ बिल्कुल वही रूल आपने यहाँ पर फॉलो करना है। तो बिल्कुल सेम माइनस टू है इसकी पावर, इसकी पावर कितनी है वन है। तो ये जी हम इधर आगे आगे सोल्यूशन में बात जब आप आगे करेंगे तो ये इसकी पावर माइनस टू है, इसकी पावर क्या है आगे वन है। तो हम इस तरह करते हैं कि इसे minus one over two minus square root three square root three over two iota की power minus two plus one कर देते हैं। बिल्कुल सेम जो हमने यहाँ पिछले जो मैंने अभी बताया इसके अंदर किया है, यानी ये पावर इसकी वन थी, इसकी वन, वन प्लस वन कर दिया। इधर से जी माइनस टू है एक की पावर, तो इधर प्लस किया तो ये आ गई हमारे पास माइनस वन आ गई, क्योंकि माइनस टू प्लस वन किया तो माइनस वन आ गई। अब इस तरह करते हैं कि अगर बटे के नीचे हम पावर ले आए तो ये हमारे पास क्या हो जाती है, पॉजिटिव हो जाती है। सिर्फ पावर जो है वो पॉजिटिव होगी, ये अंदर कोई फ़र्क नहीं पड़ना, ये आपने जहन में रखना है। जो उधर नेगेटिव है तो ये भी नेगेटिव है, नीचे भी नेगेटिव है, सिर्फ सिर्फ जो पावर है वो हमारे पास क्या हो गई है, वन हो, पॉजिटिव में हो गई है। ऊपर नेगेटिव तो नीचे आके पॉजिटिव हो गई है। अब जी हमारे पास एक और प्रॉब्लम आ गई है कि बटे के नीचे हमारे पास अयोटा नहीं आना चाहिए, ऊपर चाहे आए या ना आए उससे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बटे के नीचे नहीं आना चाहिए। ये आपने हमेशा ट्रिक जहन में रखनी है जब भी आप बड़ी क्लासेस के अंदर भी जाएंगे कि ये जब भी बटे के नीचे हमारे पास आ जाए, अयोटा आ जाए, तो आपने हमेशा जहन में रखना है कि बटे के नीचे जो वैल्यू है उसके कॉन्जुगेट के साथ मल्टीप्लाई और डिवाइड करना है।
ये जी हमने इसके कॉन्जुगेट के साथ मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिया। कॉन्जुगेट इसका आता है minus one over two plus square root three over two iota. तो ये जी हमने हमने मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिया। आगे सेम इस इन्हें आपस में मल्टीप्लाई करवा देते हैं आमने सामने इस तरह, जिस तरह हम प्रीवियस करते आए हैं, तो बिल्कुल सेम उसी तरह मल्टीप्लाई हम करवा देते हैं इसे। ये जी minus one over two plus square root three over two iota ये आ गया। तो ये जी हमारे पास अब इन्हें आपस में मल्टीप्लाई करवा देते हैं। ये जी माइनस वन ओवर टू, ये भी माइनस वन ओवर टू है, तो ये होल का स्केयर प्लस माइनस माइनस, ये माइनस है और ये प्लस, ये आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो ये square root three over two iota के होल का स्केयर आ जाता है। तो ये हमने सेम वही किया है, यानी ए स्केयर माइनस बी का स्केयर किसके इक्वल आ गया जी, A plus B into A minus B, यानी एक दफ़ा जमा एक दफ़ा माइनस। तो ये जी हमने इसे इस तरह हमने किया था, तो हम इन्हें कंबाइन करके इस तरह लिख सकते हैं। ऊपर से जी हम एलसीएम ले लेते हैं तो हमारे पास एलसीएम आता है minus one plus square root three over two over two, two हमारे पास एलसीएम आया था। तो नीचे से हम स्केयर ओपन कर लेते हैं तो हमारे पास आ गया वन ओवर फोर, ये नेगेटिव ख़त्म हो गया due to even power, minus three आ गया इधर से स्केयर और square root cancel by four आ गया, क्योंकि ये square root three over two iota के स्केयर का मतलब ये है कि इसके ऊपर भी स्केयर है, नीचे वाले के ऊपर भी स्केयर है और आयोटा के ऊपर भी स्केयर है। इस तरह आपने जहन में रखना है ये चीज़। तो ये जी हमारे पास सिंप्लीफाई करके ये वन माइनस थ्री आयोटा, इधर से जी one over four minus three over four आ गया, आयोटा स्केयर आ गया। तो पीछे बचा जी minus one over square root three और आयोटा ओवर टू आ गया, ये ऊपर वाला जो है ये वाला चीज़ आप गौर से देखें तो, तो वन माइनस इधर से नीचे वाली का अब एलसीएम ले लेते हैं, तो पीछे एलसीएम हमारे पास क्या बचा फोर, तो रह गया one minus three iota square, one minus three iota square हमने लिख दिया। ऊपर है जी minus one plus square root three iota over two as it is, ये चलता जाएगा। तो पीछे रह गया one minus three iota square किसके इक्वल आ गया, माइनस वन के इक्वल बटा फोर आ गया। तो minus one plus square root three iota over two as it is, ये साथ चलता जाना है, over one minus minus plus three over four आ गया। तो ये जी थ्री प्लस वन हमारे पास फोर आ गया, ऊपर सेम एज इट इज़ चलते जाना है क्योंकि ऊपर हमने सिंप्लीफाई कर लिया है। ये फोर और फोर आपस में कैंसिल हो गया तो पीछे रह गया ये ऊपर वाली value minus one plus square root three iota over two. तो हम इस तरह करते हैं कि रियल पार्ट सेपरेट कर लिया और इमेजिनरी पार्ट सेपरेट कर लिया। तो ये हमने इसे सिंप्लीफाई कर लिया। ये आपने जहन में रखना है, जो इसमें बटा है वो ये वाला मेन बटा है, क्योंकि इधर हमने हमारे पास जब हमने इधर एलसीएम लिया था तो हमारे पास ये ऊपर वाली भी वैल्यू फ्रैक्शन में यानी न्यूमरेटर भी फ्रैक्शन में आ गया था, ये वाला जो है न्यूमरेटर ये भी फ्रैक्शन में आ गया, जो डिनोमिनेटर है वो भी फ्रैक्शन के अंदर आ गया। तो ये थोड़ा सा आपने ध्यान से करने स्टेप, स्टेप जो हैं, जब आप एलसीएम लेंगे तो हमारे पास जो ऊपर न्यूमरेटर है वो भी फ्रैक्शन में आ जाएगा और जो डिनोमिनेटर है वो भी फ्रैक्शन के अंदर आ जाएगा। तो ये जी आपने पार्ट नंबर थ्री इस तरह आपने करना है। आगे जी पार्ट नंबर फोर है इसका, ए प्लस बी आयोटा की होल का स्केयर। तो ये जी हम इसका स्केयर ओपन कर लेते हैं। ये आपने फार्मूला पढ़ा है ए प्लस बी की होल का स्केयर हमारे पास किसके इक्वल होता है, A square plus B square plus two A B, यानी ए का स्केयर बी का स्केयर प्लस टू फार्मूले का ए यानी पहली रकम इंटू दूसरी रकम। ये आपने ये फार्मूला आपने पढ़ा हुआ है, तो ये फार्मूला हम यहाँ पर यूज़ करेंगे। ए का square plus two A B iota, यानी ये टू जो है वो फार्मूले का है, ए जो है वो पहली रकम, ये ए पहली रकम, बी आयोटा हमारे पास दूसरी रकम, प्लस आयोटा बी के होल का स्केयर। इसमें आपने जहन में रखना है ए हमारे पास किसके इक्वल आ गया, ए के इक्वल आ गया, यानी ए की वैल्यू क्या है, ए है, और बी की हमारे पास वैल्यू क्या है, बी आयोटा है। ये वैल्यू आपने इस इन फार्मूले के अंदर पुट करनी है, तो हमारे पास क्या आंसर आता है, A square plus two A B iota minus B square, ये इसका आंसर है। तो आपने ये स्टेप बहुत ध्यान से करने हैं, बस फार्मूला आपको आ जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं, बाकी सारी सिंप्लीफिकेशन आसान है। तो अगर आपको वीडियो में कोई भी क्वेश्चन में प्रॉब्लम आती है इस लेक्चर के अंदर, आपने लाजमी मेरे साथ शेयर करनी है। आपने ध्यान से जो स्टेप मैंने किए हैं वो बहुत ध्यान से करने हैं। कोई प्रॉब्लम आती है लाजमी मेरे साथ शेयर करें। अगर वीडियो अच्छी लगती है वीडियो को लाइक कीजिए, इसे दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। इसी दुआ के साथ मुझे दीजिए इजाज़त, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।